बस्तर में आदिवासी जो है वो अपनी अलग अलग और अनूठी परंपराओं के लिए जाने जाते हैं। ऐसे में उनके अलग अलग तीज त्यौहार आते हैं और ये प्रकृति पुत्र माने जाते हैं। और क्यों प्रकृति के पुत्र माने जाते हैं और प्रकृति से इनका किस तरह से जुड़ाव है, उस पर बातचीत करते हैं। नमस्कार, मैं विकास तिवारी हूँ और आप Bastar Talkies देख रहे हैं। दरअसल आज मैं जगदलपुर से सुकमा की तरफ जा रहा था और तोंगपाल से अंदर के इलाके से घुसता हुआ सोचा आगे छिंदगढ़ की तरफ निकलूं, तभी मुझे सड़क पर देखे कुछ युवा तीर धनुष लेके सड़क पार कर रहे थे। तो मुझे समझ में आया कि आदिवासियों की एक परंपरा है जिसे पारधी कहा जाता है, ये उसी रीति रिवाज से जुड़ा कुछ मामला है। तो मुझे लगा इनसे बातचीत करना चाहिए, तो इनसे बातचीत करते हैं। आप देखें कि सभी आदिवासी युवा भी हैं, उस तरफ में दूसरी तरफ में कुछ बुजुर्ग भी हैं और सभी के हाथ में तीर और धनुष है और ये सभी इस तपतपाती धूप में जंगल के अंदर से निकल रहे थे। तो कहाँ से आ रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, क्या हो रहा है, इस पर बातचीत करेंगे। दादा, क्या नाम है आपका?
कोसा।
कोसा दादा, गए कहाँ थे आप लोग ये तीर धनुष लेके?
जंगल घूमने।
जंगल घूम।
जंगल घूमने। अच्छा ये अच्छा, हाँ, कहाँ गए थे दादा?
जंगल।
अरे जंगल घूमने सर।
अच्छा, इसको क्या बोलते हैं, पारधी बोलते हैं क्या?
और हम लोग शिकार घूमते हैं।
शिकार मतलब आप लोग,
और ऐसे गांव का एक साल में रीति रिवाज हिसाब से।
लेकिन इसको बोलते पारधी हैं, पारद नहीं, जो करने गए थे उसको क्या बोलते हैं, पारधी क्या बोलते हैं?
और इसका धनुष बोलते हैं सर।
पा-, पारद, पारद बोलते हैं।
परत परत घूमने।
तो इसमें क्या क्या करते हो आप लोग?
और कुछ भी आओ चिड़िया उड़िया क्या मूसा उसा निकालेगा तो फिर मारेंगे सर।
हाँ, चूहा हुआ सब।
हाँ सबको जो भी जो भी दिखाई देगा उसको खरगोश हाँ।
तो ये जंगली जानवर का शिकार। अच्छा, फिर उसको क्या करोगे जो मारोगे?
और मार के फिर घर ले जाके खाना ही पड़ता है।
नहीं नहीं, तो घर ले जा खाओगे कि पूरे गांव वाले एक साथ निकले हो तो एक साथ सब बना खाओगे?
एक एक ही साथ खाएंगे सर।
तो ये हमेशा करते हो कि साल में एक आध बार?
साल में एक ही बार।
कब करते हो, किस समय करते हो?
साल यही गर्मी समय सर।
गर्मी समय।
और त्योहार हिसाब से हम लोग घूमते हैं।
ये कौन सा त्योहार अभी चल रहा है?
ये आमा त्योहार।
आमा त्योहार।
जी।
अच्छा, वो सड़क में रोक रोक के पैसा भी जो लेते हैं, इकट्ठा करते हैं, तो ये वही त्योहार का हिस्सा है।
हाँ वही वही त्योहार है सर। जी जी।
आप बस्तर के अंदरूनी इलाकों में या बस्तर के, अ, रास्ते पे कभी भी जब गुजरेंगे तो इस आम के सीजन में आप देखेंगे कि गांव के युवा सड़क पे नाका लगा के आने जाने वालों से उनकी स्वेच्छा अनुसार जो भी उनको मन करे, एक रुपये, दो रुपये, पाँच रुपये वो देते हैं, जो आपकी इच्छा हो स्वेच्छा से।
लेते हैं।
और फिर उन सारे पैसों को इकट्ठा किया जाता है और ऐसे शिकार करते हैं ना, और इसमें जो मिलेगा उसको भी एक साथ।
शिकार जी जी। एक ही साथ करेंगे सर।
तो फिर उसको क्या करेंगे, पूरा गांव वाले मिलके उसको
और पूरा गांव वाला मिल के फिर
खाएंगे।
खाएंगे, झोर पियेंगे।
खाएंगे, जोर जोर पियेंगे।
पूजा पाठ भी होता है क्या?
जी। पूजा पाठ होता है सर,
पूजा पाठ
पूजा बहुत बड़ा होता है।
जब भी हुआ है।
कहाँ पे होगा पूजा?
वो अपने गांव में।
ये कौन सा गांव है?
ये कोकराल पहुंचे सर हम लोग।
हैं?
कोकराल पहुंचे
कोकराल बीच में, कोकराल बीच में पहुंचे हम।
कोकराल पंचायत।
पहुंचे बोपावाड़ा।
अच्छा अच्छा, तो आप पढ़ाई वढ़ाई की हो?
नहीं सर।
नहीं, आप पढ़ाई की हो?
नहीं सर।
नहीं, आप पढ़ाई वढ़ाई नहीं की हो?
नहीं किया सर।
अच्छा, वो क्या पी रहे हैं? पेज है क्या? दिखाओ।
ये पेज भी लेके चले मतलब ये अच्छा ये जो बस्तर के आदिवासी हैं उनका बहुत खूबसूरत और अच्छा कॉन्सेप्ट है ये। चावल और पानी का ये बना हुआ होता है, पेज बोलते हैं इसको। बस्तर के आदिवासी बोलेंगे क्या भैया पेज दिखा रहे हो, हमारा ही है। लेकिन ये जो जो लोग बस्तर के बाहर से हैं उनको दिखाने के लिए कि पेज है। इसका कॉन्सेप्ट इतना अच्छा है कि जब बहुत भरी दोपहरी में आप चलते हो, इसको आप पी लेंगे तो आपको ऐसे शरीर में खाने की और पानी की दोनों की पूर्ति उससे हो जाती है। आदिवासी अपने बोतल में पानी के जगह पेज लेकर चलते हैं। और आज ये पारद का एक हिस्सा है, आप देखें दूर तक तो गांव के आदिवासी युवा और बुजुर्ग सभी जो है इसी तरह से लेके चल रहे हैं, तीर धनुष शिकार करेंगे। अच्छा, ये तीर अलग सा है, ये कैसा तीर है भैया दिखाओ।
चिड़िया को मारने वाला है सर।
अच्छा, ये चिड़िया मारने के लिए, तो चिड़िया मारने के लिए अलग से तैयार करते हैं
जी जी। अलग से चिड़िया के लिए फिर सुअर उअर के लिए।
जंगली सुअर।
जी जी।
अच्छा, तो शेर वेर कभी मिला रहा क्या?
यहाँ से शेर नहीं है सर।
पहले कभी था?
पहले था लेकिन अभी नहीं है।
जब पहले शेर था तो शेर का भी शिकार करते रहे क्या?
पहले वाला करता था सर।
शेर का भी शिकार?
जी जी।
अच्छा, और भालू वालू?
करता था। बाल उलू भी उस समय था सर अभी नहीं है।
पहले नहीं है। एक बुजुर्ग भी है उनसे। अच्छा देखो, चिड़िया मारने के लिए अलग तीर तैयार किया गया है, लकड़ी का है, पास से दिखाओ इसको। इसके सामने लोहे की ये फलक नहीं लगाई गई है, क्योंकि वो अगर चिड़िया को लग गई तो चिड़िया के ऊपर ही चार पांच टुकड़े हो जाएंगे, इसलिए इससे उसके वार से जब चिड़िया गिर जाती है तो फिर उसको किया जाता है। ये अलग से तैयार किया गया है। दादा आपका क्या नाम है?
पांडु।
क्या उम्र होगा दादा आपका? बाल देख के पचपन साल, बहुत जल्दी बाल पक गया आदिवासी लोग का।
मेरा पचपन। हाँ। वो तो बढ़ने वाला पकने वाला क्या करें सर।
नहीं मतलब साठ के पार तो ले जाना था।
नहीं नहीं वो मैं वैसे हो गया क्या सर।
दादा कब से कर रहे हो आप ये? आप बचपन से कर रहे हो?
बचपन से कर रहा हूँ।
तो आप तो बुजुर्ग आदमी हो, आपके समय में पहले कौन कौन सा जानवर मिलता रहा जंगल में पारद के समय?
नहीं ना तो हमारा उससे कंटी था सर।
हम्म?
कंटी में माला।
कंटी में मतलब किसके? आपके?
ओ उधर नहीं करता था पाप <laughs> पाप लगता था।
तो आप शिकार नहीं करते थे? पाप लगता था? कहाँ कहाँ पे?
ए वो पौड़ा आप लोग सर।
तो फिर वो कंठी कहाँ गया?
अभी थोड़ा अभी फिर है कार है छोड़ उतर दिए।
अच्छा, कंठी उतार दिए। तो दादा कौन सा कंठी था?
कौन सा कंटी वो माला वाला तुलसी पूजा वाला तुलसी।
पूजा वाला? क्या तुलसी? अच्छा, तो बाबा जो हैं ये कंठी माला वाले हो गए थे तो शिकार नहीं करते थे।
हाँ। उधर नहीं करते थे।
अच्छा, पुराने लोग क्या शेर वेर भी मार रहे हैं क्या कभी?
हाँ। उधर हमारा पिताजी मारते थे सर।
क्या मारते थे?
वही शिकार सर।
भालू वालू।
ओ।
ये देखो, ये सब जा रहे हैं युवा एकदम फिल्मी स्टाइल में। बाबू इधर आप बड़ा टैटू वैटू किए, रुको रुको, अरे दिखा दो यार। <laughs> आओ, क्या नाम भैया आपका?
नंदा।
नंदा। तो कितने बजे से निकले हो नंदा भैया?
हम लोग बारह बजे।
बारह बजे से। चार बज गया। कुछ मिला अभी तक? क्या क्या मिला?
नहीं नहीं ये पूरा जंगल ही साफ हो गया तो कहाँ है यहाँ जंगल।
जंगल साफ कौन कर दिया?
<laughs> अपने लोग तो
अपने ही लोग जंगल। तो जंगल बचाना जरूरी है मतलब, नहीं तो जंगल नहीं रहेगा तो रीति रिवाज कैसे होगा?
जरूरी है लेकिन क्या करोगे। इसलिए तो
हैं, ये साल में एक बार पारद कर, तो जंगल बचाने के लिए कुछ कर रहे हो आप लोग?
इसलिए तो मना करके देख रहे हैं।
किसको?
तो आग उग लगा देते हैं जल जाता है।
तो मना करते हो?
जी।
नया पेड़ लगाते हो कि नहीं?
ये तो नाकेदार लोग लगाए हैं।
नाकेदार लोग तो ऐसी, फॉरेस्ट वाले तो फर्जी लगाते हैं, उन लोग तो ऐसी कागज़ में पेड़ लगाते हैं, है कि नहीं? कागज़ में दिखा देंगे एक हज़ार पेड़ लगाए हैं, ज़मीन में एक भी नहीं लगाते, है कि नहीं?
दिखा देंगे कुछ नहीं लगेगा उगेगा भी नहीं वैसे।
तो आप लोगों को इसका चिंता तो गांव वालों को करना चाहिए, क्योंकि जंगल नहीं रहेगा तो फिर पारत कहाँ करेंगे, रीति रिवाज कहाँ होगा, है कि नहीं?
जी।
तो आप लोग कुछ कर रहे हो पेड़ लगाने के लिए?
हम ही लोग तो कुली करके लगा के देख रहे हैं वो उगे जी।
अच्छा, कूली कर रहे हो ना, ठीक है। कैसे बाबू, क्या नाम है?
गंगूराम सर।
पढ़ाई वढ़ाई कहाँ तक की हो?
पाँचवीं तक के हूँ सर।
पाँचवीं तक की हो?
जी।
गुटखा क्यों खा रहे हो? थूक दो। पाँचवीं तक पढ़ के कुछ नहीं सीखे, गुटखा सीख गए। कुछ मिला सुबह से? कुछ मिला? जंगली सुअर उअर को चिड़िया?
नहीं सर कुछ नहीं मिला।
सुबह बारह बजे से घूम रहे हो, अभी तक कुछ भी नहीं मिला।
कुछ मिला ही नहीं है सर क्या करें।
अच्छा चलो ठीक है। तो ये बस्तर के आदिवासियों की एक परंपरा है पारद, जो कि आम के सीज़न में इसे पूरा गांव आप देखिए सड़क पे आपको दिखेंगे, ये पूरे गांव के लोग हैं, युवा, और इस तरह से तीर धनुष लेकर जंगलों में शिकार करने निकलते हैं और एक साथ पूरा गांव शिकार करते हैं। और इस दौरान इनको जो भी मिल जाए उसका शिकार करेंगे और फिर पूरा गांव मिलकर उसे एक साथ बनाकर खाता है। और इस दौरान इसे आमा खानी का त्यौहार मनाया जाता है। गांव के लोग बीच पंडुम के तौर पर जब भी कोई नई फसल हो या नया फल आता है तो उसे खाने से पहले एक त्यौहार मनाते हैं। ये बस्तर के आदिवासियों का कल्चर है, खासियत है। हालांकि एक युवा आदिवासी ने अच्छी बात कही कि जंगल ख़त्म हो रहे हैं, इस वजह से अब कोई जंगली जानवर भी नहीं मिलते, लेकिन पेड़ लगाने पर अभी भी आदिवासियों की कोई जागरूकता नहीं है। वन विभाग के सहारे हैं और वन विभाग तो भ्रष्टाचार के सहारे है। इसके कई साक्ष्य मैंने आपको इसके पहले प्रस्तुत किए। मुझे लगा कि बस्तर के आदिवासियों की इस परंपरा को भी आपको दिखाना चाहिए, आपको रूबरू करवाना चाहिए, और यही वजह है कि मैंने इस वीडियो को तैयार किया। वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिएगा, शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, Bastar Talkies को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।